अधिया नमेशकार आप देखे रहे हैं सीरी उस भानतों और मैं आपके साथ रचा सिंग्ग वक्त हो गया है आज की राशी फल्का सितारे और ग्रहन शत्र अपनी चाल बदलते रहेंगे जानेंगे क्या है आपका राशी फल्का आज का हाल मेश राशी पारिवारिक वर्ग सरकारी नियमों से परिशान रहे का, बंधु विरोज से बचे रहे, कोई पारिवारिक विवाद जगरे का गंभी रूप ले सकता है, उपाई चान्दी चावल और दूद का दान करे में उचादिकारियों की निकटता बढ़ेगी, उपाई दस मुखी रुद्राक्ष गली में धारन करे मिथुन राशी घर में परस पर विरोध पून पातावरण बन सकता है, मुकदमे में पराजय का मूँ देखना पड़िका, मुकदमे की पैर्वी ठीक से करे उपाई मीट शराब का सेवन ना करे, करक राशी, राजनीती में आपके प्रभावपूर भाशर की संभावना होगी, आपकी आख अत्वाकान की कोई समस्या समाप्त होगी, नए व्यापार में उपहार प्राप्त होंगे उपाई ओम श्री वासल्य नम्हा मंत्र का 21 बार जब करे, सिंख राशी, किसी अनहोनी की आशन का वनी रहीगी, अध्यन में विग्न बाधाओं के आने से मन खिन रहेगा, रोजगार के लिए बहुत भटकनी के बाद भी निराशा हाथ लग सकती है उपाई चने दाल गाए को खिलाए, कन्या राशी गीच संगीत की दुनिया में आपके नाम का डंगा बजेगा, उचादिकारी से गनिश्रता बढ़ेगी, राजनीती में आपका वर्चस्वे बढ़ सकता है, उपाई काले तेल को पानी में डाल कर स्नान करे तुला राशी, व्यापार में अत्यदैक विवस्था रहेगी, किसी महत्वपूर कारे के संपंध होने से आपके साहस और उत्सा में व्रधी होगी, धन समापती को लेकर कोई उतावला पन ना करे, उपाई गलत कारियों से दूर रहे पारिवारिक सदस्यों के साथ किसी महत्वपूर मसले पर बारता होगी, उपाई हनमान जी को गुलाती माला और फल अरपित करे, धनू राशी व्यार्थ भाग दौर और तनाव के साथ दिन की शिरुवात होगी, कारेशेत में व्यार्थ वाद विवास से बचके रहे, वरन बाद विवास से जगरा हो सकता है, उपाई ओम शुम शंकराय नम्हा मंत्र का स्टफिक माला पर 108 बार ज्राब करे, मगर राशी संतान पक्ष से कोई शुब समाचार मिले का, अध्यान एवं अध्यापन के कारिसे जुड़े लोगों को किसी की सफलता मिले के, किसी अभिन् उपाई साथ प्रकार का अनाश दान करे, कुम्व राशी आप अपने क्रोध और वाडी पर सयम रखे, अनिता परिवार में अकारण विवाद हो सकता है, व्यापार है आया विगनि किसी परिजुन की सहयोग से दूर हो जाएगा, उपाई अपनी उपर से साथ बार नारील बहते पानी में प्रवाहित करे, मीन राशी आप अपना काम दंदा छोड़ कर मौझ मस्ती में लगी रह सकते हैं, व्यापार में अपना कारे दूसरों के भरों से छोड़ने की आदत बनी रहेगी, कारे छेतर में स्थान परिवर्तन हो सकता है, उपाई श्री गड़ेश जी को दूब, गास और मोदक अर्पित कर आर्थी करे, फिलाल के लिए आज के राशी फल में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम ख़बरों को जानने के लिए आप जुड़े रहेए से नियूस भारत के साथ, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ